मतलब मोस्टली मैंने लोगों को देखा ओ my God India में Husky, इंडिया में Husky. ये अभी फिफ्टीन सिक्सटीन मंथ्स का हो चुका है। और इसका जो डाइट प्लान है ना, मैं आपको बताऊंगा। नॉनवेज वाला डॉग फूड आता है, मैं नॉनवेज नहीं खिला सकता क्योंकि हमारे घर में चलता नहीं है, not even eggs मैंने भी। और इसके हेयर और स्किन के लिए एक सिरप आता है। अप्रैल से अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर तक कंटिन्यू एसी चलाना होगा। जो बाटी होती है ना अपनी, जो हमारे Rajasthan में जो बाटी बनती है, घी बाटी और दाल, दाल तो ये इतनी ज़्यादा खाता है मत पूछो। जयपुर में, Rajasthan में गर्मी में, फिर बोलते हैं इंडिया में। मैं इन लोगों को क्या कहना चाहिए यार। हेलो नमस्कार, मेरा नाम है Indrajeet keer और मैं हूँ marwarihusky Oscar के साथ में। मेरा बच्चा, मेरी जान, मेरा सब कुछ। आज मैं सभी के कुछ डाउट्स है वो क्लियर करने आया हूँ। बहुत लोगों ने मुझे डाइट के बारे में पूछा कि इसकी क्या डाइट है, और जो सबसे ज़्यादा सवाल मेरे खनकता है, मारवाड़ी वर्ड, मारवाड़ी वर्ड नहीं है, हिंदी वर्ड है, कि मतलब मोस्टली मैंने लोगों को देखा, ओ my God India में Husky, इंडिया में Husky. मेरे को, मैं सोचता हूँ यार वो क्या सोच के ये वर्ड बोलते हैं। मतलब चलो ठीक है, अगर इसको मैं जम्मू कश्मीर से या फिर ऐसी जगह से लेके आया हूँ जहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, या फिर इसका अगर इसकी मदर अगर वहाँ से है और मैं इसको वहाँ से लेके आया हूँ जब ये छोटा था तब से, तो मैं मानूँ कि हाँ इसको थोड़ा सा इफ़ेक्ट पड़ेगा। बट मैं इसे अम्बाला से, और जयपुर में भी है काफ़ी जगह, बट मैं इसे अम्बाला से लेके आया हूँ जहाँ पे ऑलमोस्ट इतनी ही गर्मी होती है, इतनी सर्दी होती है, और जिनसे लिया है वो बिज़नेस कर रहे हैं। I think uh, मैं और भी मेरे instagram पे मैं बताता रहता हूँ, वो शायद बीस से बाईस साल से ये काम कर रहे हैं। मतलब ये चौथी या पांचवी जनरेशन है जो अच्छे से खा पी रही है, मतलब अच्छे से सर्वाइव कर रही है गर्मियों में भी और सर्दियों में भी। बट ये है कि समर में ये है कि इनको एसी की नीड होती है, वो ज़रूरी है। एसी तो ऑब्वियस है क्योंकि कोई भी डॉग हो, कोई भी डॉग जिनके लॉन्ग हेयर होते हैं, चाहे वो गोल्डन रिट्रीवर हो या फिर जर्मन शेफर्ड हो या ये हो, सबको बराबर हो सकता है इनको थोड़ा ज़्यादा, बट भैया मेरा पर्सनल experience है। आगे ये जो बातें मैं आपको बताऊंगा वो मेरा पर्सनल experience होगा। मेरे फ्रेंड्स के पास भी, मेरे ऐसे तीन या चार फ्रेंड्स हैं और रिलेटिव्स हैं, तो चार से पांच हस्कीज़ हैं, तो वो सभी, एक तो सिक्स ईयर का है, एक शायद टू इयर्स का है, एक शायद एट या नाइन ईयर्स का है, ऐसे करके मतलब काफ़ी अच्छा सर्वाइव कर रहे हैं वो। काफ़ी टाइम हो चुका है उनको। और मेरी कॉलोनी में बैक साइड में भी दो तीन लोग, एक तो एकदम वाइट Husky है मेरे जस्ट पीछे, तो वो भी लोग यहाँ रह रहे हैं। ये पता नहीं लोगों ने क्या myth बना रखा है कि Husky, वो भी Rajasthan, पहले तो इंडिया, फिर बाद में Rajasthan, नहीं मतलब पहले तो बोलते, सॉरी, पहले तो बोलते जयपुर में, Rajasthan में गर्मी में, फिर बोलते इंडिया में। मैं इन लोगों को क्या कहना चाहिए यार। देखो ये एक्चुअली छः या सात जनरेशन से यही पैदा हो रहे हैं इसी गर्मी में और यही सर्वाइव कर रहे हैं। और अपनी जो इनकी एज, सबसे ज़्यादा एज इन्हीं की होती है, फिफ्टीन या सिक्सटीन ईयर्स, गूगल पे तो यही लिखा है, बाकी डॉक्टर्स भी बताते हैं कि काफ़ी अच्छा सर्वाइव करते हैं। तो अभी तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है ना इसके साथ में, क्योंकि हर डेढ़ या दो महीने में डॉक्टर्स के पास लेके जाता हूँ। तो इसका जो बॉडी वेट है और जो इसकी आइज़ का कलर है, जो इसके ये थंब है, ये सारे सब एकदम नेचुरल हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि कोई बीमारी हो जाती है जैसे सुस्त सा रहना या फिर इनएक्टिव रहना। ये कितना एनर्जेटिक है ये इंस्टाग्राम पे आप देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में इसका एनर्जी लेवल वैसा। ये अभी फिफ्टीन सिक्सटीन मंथ्स का हो चुका है। और इसका जो डाइट प्लान है ना, मैं आपको बताऊंगा कि जो हम खाते हैं, जो इंसान खाते हैं, बट ऑयली कम होता है और उसमें ऑयली कम होता है और मसाले भी कम होते हैं, क्योंकि मॉम डैड वगैरह बहुत कम खाते हैं। मैं वैसे भी वीक में एक ही बार खाता हूँ, तो इसके लिए वही चीज़ बनती है, ठीक है। बट दो टाइम वो फूड खाता है मॉम डैड के साथ में, चपाती वगैरह। बेटा कहाँ जा रहा है, बेटा कहाँ जा रहा है, आपके बारे में बता रहा हूँ बेटा, बैठो यहाँ बैठो, है ना। तो दो टाइम ये दो रोटी और सब्जी और छाछ ये खाता है दो टाइम। उसके अलावा दो टाइम ये अपना डॉग फूड, जो कि नॉनवेज वाला डॉग फूड आता है, मैं नॉनवेज नहीं खिला सकता क्योंकि हमारे घर में चलता नहीं है, नॉट इवन एग्स, मैंने भी एग्स अभी छोड़े हैं। तो उसके अलावा इसके जो प्रोटीन कैप्सूल या प्रोटीन कैप्सूल नहीं है, टैबलेट है, सॉरी टैबलेट है। और इसके हेयर और स्किन के लिए एक सिरप आता है, मैं उस, उनका नाम नहीं बता सकता वरना ये ऐड हो जाएगा कि भाई कि ऐड तो नहीं कर रहे हैं उस चीज़ का। इसके हेयर और स्किन के लिए सिरप आता है और प्रोटीन टैबलेट्स आती हैं, और ईयर साफ़ करने के लिए तो वो तो खैर वो अलग चीज़ है। और एक और चीज़ थी इसकी, हाँ, कैल्शियम बॉन वगैरह, इन सब का ध्यान रखा जाता है। ये सारी चीज़ें डेली रूटीन है इसका दिया जाता है इसको। उसके अलावा दो डॉग फूड, दो टाइम डॉग फूड जो होता है अपना, कंपनीज, तो जैसे बहुत सारी कंपनीज आती हैं, तो किसी भी कंपनी का आप डॉग फूड दे सकते हो, बट अच्छा वाला जिसमें अच्छे प्रोटीन न्यूट्रिशंस हों, ठीक है। उसके अलावा दो टाइम ये छाछ वगैरह जो देसी खाना होता है ना, बचपन से खा रहा है, ऐसा नहीं है कि अपन आप बाहर से लेके आओ कहीं से, जो नहीं खाता उसको जानबूझ के खिलाओ, वो पॉसिबल नहीं है। शुरू से आदत डालनी पड़ती है। देखो ये पैंतीस दिन का है तब से मैं रख रहा हूँ। बाबू कहाँ जा रहा है बाबू? <laughs> आपको देखने के लिए आए ना ये, मेरे को कौन देखेगा यहाँ पे? दो मिनट रुक जाओ। सबसे बड़ा सवाल तो डाइट का ये था, ठीक है। अर्ली मॉर्निंग ये है ना, मोस्टली क्या होता है कि सबसे पहले तो ये अपनी मिल्क बोन खाता है एक, ठीक है। उसके बाद में ये पनीर वगैरह खाता है, लाइट जो होता है ना पनीर, जैसे पचास ग्राम साठ ग्राम, ये इस तरीके से खाता है। और फिर राइस और दही, कभी कभी ये होता है कि मैं राइस और दही दे देता हूँ, कभी कभी होता है कि मैं थोड़ा सा पनीर वगैरह दे देता हूँ। उसके बाद ये डॉग फूड खाता है ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे समथिंग। फिर ये एक डेढ़ बजे समथिंग जब खाना वाना खाते हैं तब ये चपाती वगैरह, छाछ वगैरह, दही वगैरह, क्योंकि दही इसको अंदर से ठंडा रखता है। ये सिर्फ समर्स के लिए, मतलब आप सर्दियों में भी दही वगैरह दे सकते हो अगर ज़रूरत हो तो। बाकी मुझे नहीं लगता है कि सर्दियों में ज़रूरत, क्योंकि यहाँ भी काफ़ी अच्छी सर्दी पड़ती है। अभी देखो ये बाइट इसलिए कर रहा है क्योंकि इसको खेलना है मेरे साथ में, इसलिए नहीं है कि इसको कैल्शियम की कमी है और ये मतलब इस वजह से काट रहा है। खेलना है आपको, खेलना है।
इतनी इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूँ मैं और आपको खेलना है। बस ये बॉल के पीछे पड़ा रहता है, ये बॉल से बहुत बड़ा शौकीन है, इसको सुबह शाम बॉल से खिलाना पड़ता है। दिन में मैं इसके साथ मतलब वीडियोस वगैरह बनाता हूँ, इसका भी टाइम पास हो जाता है और इवनिंग वॉक। हाँ बाबू, तो ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो ये myth पालते हैं ना कि और Husky नहीं हो सकता, Husky सब जगह हो सकता है, लेकिन जहाँ पे 26 या सेवन, 27 डिग्री से ज़्यादा गर्मी होती है वहाँ पे इसको एसी देना ही पड़ेगा, वरना एसी नाम में पता नहीं क्या फंबल हो रहा है मेरे को, एसी चलाना पड़ेगा वरना इनके रेड स्पॉट हो जाएंगे। और इसको गीला कभी नहीं रखना, चाहे समर हो चाहे विंटर्स हो। ये इनके जो 1 2 3 4 5 6, ये 6 जगह से तो कभी गीला नहीं रखना वरना इनको रेड स्पॉट हो जाएंगे, ठीक है। और ज़्यादा गर्मी से भी रेड स्पॉट हो जाते हैं क्योंकि गर्मी ज़्यादा होती है, सभी ऑलमोस्ट डॉग्स में सभी में होती है यार। अगर आप अंदर से इनको, हो सकता है इनको शायद थोड़ी गर्मी ज़्यादा लगती हो, ये मैं कह रहा हूँ, मैं अपने experience से बता रहा हूँ। कोई भी वीडियो देख के सीधा ये नहीं बोल दे कि अरे आपको क्या पता हमारे Husky, उस Husky के साथ ये हो गया, उस Husky के साथ ये हो गया। मैं मेरा experience और यहाँ के 6-7 हस्कीज़ के बारे में बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। आप अगर मेंटेन करते हो, अच्छा एसी देते हो, अच्छा खाना पीना देते हो, प्रोटीन स्किन और हेयर का सिरप आता है वो देना बहुत ज़रूरी है। स्किन का वो पूरे टाइम चलता है, वो मेरे को तो डॉक्टर ने कहा कि लाइफ टाइम ही चलता है, अगर इसके अच्छे हेयर रखने हैं, अच्छी स्किन रखनी है तो। बाकी लोग बाग Husky ले आते हैं, केयर करते नहीं है, कुछ खिलाते पिलाते नहीं है ढंग से, प्रोटीन वगैरह देते नहीं। प्रोटीन मतलब जो normal time to time injection होते हैं या हेयर ग्रोथ के लिए या आइज़ के लिए, सब के लिए अलग अलग इनके लिए प्रोडक्ट आते हैं ताकि इनकी हेल्थ अच्छे से रहे। मतलब बॉडी वेट देखो, 2 या 3 महीने में इनका बॉडी वेट चेकअप कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एज के अकॉर्डिंग। तो आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं हर 2 से 3 महीने में। हाँ बेटा तू मेरा हाथ खा जा, एक काम कर, हाथ खा जा। और अभी मैं इसको बॉल दे दूंगा, ये बॉल लेके जाएगा ऊपर छत पे, बस थोड़ा सा फेंकेगा, उसके बाद बस थक गया मैं। बट इसको मैं चाहिए वो भी बाहर, इसको खेलना है। देखना अभी, देखना, सी ये लो, बस ये चुप हो गया बस। इसको ये है कि पापा मेरे साथ रहे और मेरे को पैम्पर करते रहे। ये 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 यहाँ पे देखो, अब देखो, बिल्कुल चुप हो गया, बिल्कुल चुप हो गया। अभी हाथ छोड़ते ही, हाँ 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 ठीक है ठीक है बाबू ठीक। तो ये 2-3 जो डाउट्स है ना, नहीं हो सकता है इसके यहाँ पे, यहाँ पे प्लीज़ यार आप कमेंट में भी प्लीज़ ये चीज़ है ना मत लिखा करो, मैं परेशान हो गया हूँ। मेरे को ये लगता है कि कितने अनएज और अनएजुकेटेड नहीं, पढ़े लिखे इंग्लिश में बात करते हैं फुल है कि इन इंडिया Husky और अरे बाबा आपने सोशल मीडिया पे देख लिया और आपने कुछ लोगों का सुन लिया कि Husky गर्मी में आके ऐसा हालत हो गई, बस दम कमेंट में बस फ्री का नेट है तो दम, मतलब कुछ भी नॉलेज कुछ है नहीं, experience कुछ है नहीं, Husky हो नहीं सकता। और लोग बेवकूफ़ है जो 8-8 साल की Husky कर दिए, 6-6 साल की Husky कर दी और इतने हेल्दी हैं।
इतने बेवकूफ़। और डाइट का मैंने बता दिया कि नॉर्मल डाइट अगर आप शुरू से आदत डालोगे, शुरू से, आप अगर बीच में अगर डाइट चेंज करना चाहो तो वो उसका मेरे को तो experience नहीं है। बाकी हम जितने फ्रेंड्स हैं हम देसी डाइट देते हैं। इवन इसको घी वगैरह जो बाटी होती है ना अपनी, जो हमारे Rajasthan में जो बाटी बनती है, घी बाटी और दाल, दाल तो ये इतनी ज़्यादा खाता है मत पूछो। हाँ स्वीट्स है जो शायद मैं महीने में कभी कभार बाई चांस दे देता हूँ, कभी कभार, और नहीं देनी चाहिए वैसे स्वीट्स नहीं देनी चाहिए, बट कभी कभार ये नहीं जिद करता है, बहुत ज़्यादा पड़ी होती है तो छीन के खा जाता है ये, तो उसका क्या कर सकते हैं फिर। चॉकलेट्स वगैरह ये कुछ नहीं देना है इसको, ठीक है। हाँ हाँ कर रहा हूँ कर रहा हूँ, ये देखो फिर हाथ ले जाके लो, किसी तो कर दो एक प्यारी सी, किसी तो कर दो। <laughs> इसका हेयर कट इतना गंदा किया है, अभी क्या बोलूँ मैं उसके बारे में यार, इतना गंदा हेयर कट किया। अभी करवाऊंगा इसका एक्चुअली अभी अप्रैल में मैं ना काफ़ी छः नंबर की मशीन करवाऊंगा और इसको काफ़ी, उसमें काफ़ी अच्छा लगता है। एकदम छोटे बाल भी नहीं होते लेकिन बहुत हैंडसम लगता है, एकदम छोटा सा बच्चा लगता है ये। हम्म, तो मैंने आपको आपके डाउट्स क्लियर कर दिए कि रख सकते हैं, बट उसके लिए मेंटेनेंस ज़रूरी है यार, देखो है ना। और, और क्या बता रहा था, और हाँ डाइट का मैंने बता ही दिया आपको। इसके अलावा तो और क्या इश्यू होता है यार, और तो कोई इश्यू नहीं होता। और हाँ मॉर्निंग वॉक वगैरह तो ज़रूरी है ही। बाकी जो इंजेक्शन लगते हैं वो आपको साल में एक बार लगता है इसके रेबीज का इंजेक्शन, और एक एक या दो इंजेक्शन और लगते हैं, वो मैं आपको, मेरे को नाम याद नहीं आ रहे हैं, वो इसकी हेल्थ के लिए और इसके कोट के लिए अच्छा होता है, मतलब इसकी पूरी बॉडी के लिए अच्छा होता है ये। तो चलो गाइज़, ये मुझे आप लोगों को बताना था, ये चीज़ शेयर करनी थी काफ़ी, क्योंकि काफ़ी लोग कमेंट्स कर रहे थे इंस्टा पे भी और आ, मेरे लास्ट वाले व्लॉग पे भी। तो आप इस वीडियो को प्यार दें, हमारे ऑस्कर को प्यार दें। हाँ, मैं नहीं कर रहा, मैं भी बात कर रहा हूँ ना, मैं भी बात कर रहा हूँ बाबू, बाबू बात कर रहा हूँ ना। ओ मेरा कानू, ओ मेरा काना रे, जिद्दी है, जिद्दी बच्चा है, इसको लाड प्यार, इसको इतना लाड किया ना मैंने, <laughs> लाड प्यार से बिगड़ गया ये, लाड प्यार से, लाड प्यार से बिगड़ गया तू। गंदा ननका है क्या तू, गंदा ननका? हाँ। <laughs> चलो गाइज, आपने यहाँ तक वीडियो देखा उसके लिए थैंक यू सो मच, और इसी तरीके से प्यार देते रहे हमारे ऑस्कर को, और आप भी हेल्दी रहें, आप भी जैसे मैंने इसके बारे में डाइट बताया, आप भी अच्छे से खाए पिएँ, अपनी हेल्थ का ध्यान रखें। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तक के लिए अगर सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, हमारे ऑस्कर के चैनल को, तो सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और अगर मेरा भी अगर आप वीडियोस देखना चाहें तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप, मैं भी ब्लॉग्स वगैरह बनाता हूँ, मैं प्रोफेशनली वैसे इन्फ्लुएंसर मतलब आर्टिस्ट हूँ, तो आप देख लीजिएगा अगर आपको पसंद आए तो। चलो बाय कर दो, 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 bye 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 bye. चलो।